आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को धातु एवं अधातु के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को बताने वाला हूं। आपका जो Model Paper आया हुआ है, शर्मा गेस पेपर है, क्वेश्चन बैंक है, जो भी चीज़ है, हर एक चीज़ का जो होगा ना कंप्लीट निचोड़ आपको यहाँ पर मिलने वाला है। आप लोग हर एक चीज़ को यहाँ पर कर लीजिए, इससे बाहर आपको कुछ भी करने का जरूरत नहीं है, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस होंगे ना सर यहीं से आने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं और हर एक क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल तरीके से और ईजी लैंग्वेज में समझेंगे। तो देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्या है कि भौतिक गुणधर्म के आधार पर धातु एवं अधातु में अंतर बताएं। तो यहाँ पर आपको धातु एवं अधातु में अंतर बताना है, किस गुणधर्म के आधार पर, तो भौतिक गुणधर्म के आधार पर। एक रासायनिक गुणधर्म के आधार पर भी होता है जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। तो देखिए आपको कैसे करना है, एक साइड में आपको धातु लिखना है, एक साइड में आपको अधातु लिखना है। जो धातु होता है ना ये उष्मा का सुचालक होता है, धातु जो होता है ये उष्मा का सुचालक होता है, और जो अधातु होता है ये उष्मा का कुचालक होता है। नोट करिए, धातु जो होता है ये विद्युत का भी सुचालक होता है, और जो अधातु होता है ये विद्युत का क्या होता है, कुचालक होता है। हमारा जो धातु होता है ना ये ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, और जो अधातु होता है ये ठोस, द्रव एवं गैस तीनों अवस्था में पाए जाते हैं। नोट करिएगा, जो धातु होता है, धातु क्या होते हैं, सामान्यतः क्या होते हैं, कठोर होते हैं। ठीक है सर, कठोर, कठोर मतलब हार्ड टाइप का होगा। जो अधातु होता है ये क्या होता है, सामान्यतः मुलायम होते हैं। देखिए सामान्यतः माने क्या होता है कि हो सके एक दो तो हार्ड भी हो जाए, लेकिन मैक्सिमम जो होते हैं मुलायम होते हैं। अब देखिए धातु में क्या होता है कि इसका जो घनत्व होता है, घनत्व उच्च होता है, अधातु का घनत्व निम्न होता है। धातु का गलनांक उच्च होता है, अधातु का गलनांक निम्न होता है। धातु का क्वथनांक उच्च होता है, अधातु का क्वथनांक निम्न होता है। धातुएं तन्य होती है, अधातुएं तन्य नहीं होती है। धातु में आघात भेद्यता का गुण पाया जाता है और धातुओं में आघात भेद्यता का गुण नहीं पाया जाता, याद रखिएगा। जो धातु होता है इसका जो ऊपरी परत होता है नहीं चमकदार होता है, अधातु का ऊपरी परत चमकदार नहीं होता है। जो धातु होता है जब ये कठोर सतह से टकराती है तो ठनठनाहट की आवाज उत्पन्न होती है, अधातु जब कठोर सतह से टकराती है तो ठनठनाहट की आवाज उत्पन्न नहीं होती है। इतना सारा मैंने आपको बताया, आप याद करिएगा अच्छे तरीके से। याद क्या करना, समझना है, और आप एग्जाम में जाकर लिख दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। One of the most important question है। चलिए आगे चलते हैं, आगे वाला देख लेते हैं, रासायनिक गुणधर्म वाला। देखिए रासायनिक गुणधर्म वाला देखिए, रासायनिक गुणधर्म के आधार पर धातु एवं अधातु में अंतर स्पष्ट करें। देखिए एक साइड में मैंने धातु लिखा है, एक साइड में अधातु लिखा है। धातु जो होता है ये इलेक्ट्रॉन का त्याग करती है, और अधातु जो होता है वो इलेक्ट्रॉन का ग्रहण, यहाँ पर ग्रहण लिखिएगा, ठीक है, क्या लिखिएगा, ग्रहण लिखिएगा, ठीक है, ग्रहण करती है, ठीक है सर। अब देखिए यहाँ पर आगे क्या है, जो हमारा धातु है ना यह इलेक्ट्रॉन का त्याग करके क्या बनाता है, धन आयन बनाता है, और जितना इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा उतना धन आयन बनाएगा। जैसे Na यानी कि सोडियम क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है, इसलिए यहाँ पर Na plus बनाता है। Mg दो इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है, इसलिए Mg two plus बनाता है। Al तीन इलेक्ट्रॉन का त्याग करता है, इसलिए Al three plus बनाता है, जिसे आप लोग देख सकते हैं ये सब, ठीक है।
जो अधातु होता है, मैंने आपको अभी बताया कि इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करता है और इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करके क्या बनाता है, ऋण आयन बनाता है। जैसे क्लोरीन, क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करता है इसलिए Cl माइनस बनाता है। ऑक्सीजन दो इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करता है इसलिए O2 माइनस बनाता है। याद रखिएगा, बहुत ही सिंपल है। आगे क्या है कि धातुएं ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके धात्विक ऑक्साइड देती है, जिसकी प्रकृति किसी होती है, क्षारीय होती है। ठीक है, धातु जो होता है ना वो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके धातु का ऑक्साइड बनाएगा। बात सिंपल है। धातु क्या करेंगे, यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करेंगे और क्या बनाएंगे, धातु का ऑक्साइड बनाएंगे। तो बस वही है सर, यहाँ पर धातु ले लिया Mg, यहाँ पर ऑक्सीजन यानी कि O2 और Mg और O2 के साथ अभिक्रिया जब कराएंगे तो मैग्नीशियम का ऑक्साइड बनेगा यानी कि MgO बनेगा। आप चाहे तो इसको संतुलित कर सकते हैं, यहाँ पर आप दो दे दीजिए, यहाँ पर आप दो दे दीजिए, आपका संतुलित हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो अधातु होते हैं ना, अधातु, अधातु भी ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है और यहाँ पर अधातु का ऑक्साइड बनाएगा और ये अम्लीय प्रकृति के होते हैं। जैसे कार्बन प्लस ऑक्सीजन से क्या हो जाएगा, CO2 हो जाएगा, S प्लस O2 से क्या हो जाएगा, SO2 हो जाएगा। नोट करिएगा। आगे देखिए, धातु जो होता है जल के साथ अभिक्रिया करके धातु हाइड्रोक्साइड बनाती है, जैसे Ca कैल्शियम जब जल के साथ अभिक्रिया करता है तो CaOH2 बनाता है। इस प्रकार से देख लीजिए, बहुत ही सिंपल और इजी चीज है। ठीक है सर। और एक चीज याद रखिएगा, यहाँ पर ऊष्मा भी निकलता है, इस यहाँ पर क्या होता है, ऊष्मा भी निकलता है। ठीक है, इसको भी आप याद रखिएगा, ऊष्मा भी निकलता है। और जो अधातु होता है ये जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। धातु जो होता है अम्ल के साथ अभिक्रिया करके लवण एवं हाइड्रोजन गैस देती है, जैसे कि हमारा धातु हो गया Zn, लवण के तौर पर हमने जैसे Zn हमारा यहाँ पर धातु हो गया, अम्ल के तौर पर हमने यहाँ पर HCl ले लिया और यहाँ से हमारे ZnCl2 और यहाँ पर H2 बना, तो ZnCl2 लवण हो गया और H2 यानी कि हाइड्रोजन गैस। मतलब धातु और अम्ल के बीच जब अभिक्रिया कराएंगे तो लवण और हाइड्रोजन गैस बनेगा और अधातु अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। क्लियर हो रहा है? आगे बढ़े, आगे देखिए, आगे यहाँ पर क्या है, जो धातु जो होते हैं धातुएं अवकारक होती है और अधातुएं ऑक्सीकारक होती है। अपवाद में यहाँ पर कार्बन है। धातुएं सामान्यतः हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया नहीं करती है। ठीक है, जो धातु होती है वह मतलब मैक्सिमम क्या होता है, मैक्सिमम केसेस में हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया नहीं करती है और अधातु हाइड्रोजन के साथ अभिक्रिया करके क्या बनाती है, सहसंयोजक हाइड्राइड बनाती है, जैसे कि N H three, P H three, H two O, E T C. ठीक है, नोट करिएगा। ये अपवाद में यहाँ पर दिया, मतलब ये सब अभिक्रिया करते हैं लेकिन अधिकतर मतलब अभिक्रिया नहीं करते हैं, कुछ ही मतलब अपवाद के स्वरूप यहाँ पर दिया गया है। आगे देखिए, आगे आपका क्या है सर, ये जो क्वेश्चन है चित्र वाला है और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर और पांच नंबर का नाम लिखना है, जिसे आप लोग इस चित्र में देख सकते हैं। देखिए सर, सिंपल सा यहाँ पे क्या एक रॉड है, एक छड़ है, ठीक है। तो यहाँ पर एक नंबर वाला क्या नाम हो जाएगा, धातु की छड़। और यहाँ पर जो दो नंबर वाला हो जाएगा, ये क्या है, धातु के छड़ का ये खुला सिरा है, ये क्या है, खुला सिरा, लास्ट वाला है तो छड़ का ये खुला सिरा हो गया। तीन नंबर वाला बोला गया यहाँ पर, ये जो आप लोग देख पा रही है हमारा मोम है, क्या है, मोम, तो हमने लिख दिया है मोम। ये जो चार नंबर वाले आप लोग देख पा रहे हैं जिस प्रकार से यहाँ पर दिया गया ईठो, ठीक है, ये क्या आपका, ये आपका कांटी है या फिर पिन है, तो कांटी या फिर पिन। और ये पांच नंबर सर ये जो चीज है ये क्या बर्नर है, तो बर्नर लिखेंगे। ऐसे ही क्वेश्चन आएगा, पांच नंबर दिया जाएगा, बात समझिए, बल्ले बल्ले हो जाएगा अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो। तो आप समझ सकते हैं यहाँ से आपको पांच नंबर दिया जाएगा। आगे देखिए, आगे आपका क्या है, यहाँ पर फिर से और एक चित्र वाला क्वेश्चन है। यहाँ पर भी आपको यहाँ पर पांच तो नाम दिया गया, पांचों के यहाँ पर आपको पांच एक एक करके दिया गया, एक दो तीन चार पांच, आपका नाम लिखना है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे एक नंबर में, एक नंबर में आप साफ साफ देख पा रहे हैं बल्ब है, बल्ब लिखेंगे। दो नंबर में ये क्या है, ये हमारा स्विच है, ये हम लोग क्या लिखेंगे, स्विच लिखेंगे। तीन नंबर आप लोग देख सकते हैं ये हमारे क्या है, ये वाला जो है ये क्या है, विकर है, तो विकर लिखेंगे। चार नंबर देखिए यहाँ पर एक छड़ है, यहाँ पर एक छड़ है, एक्चुअली में ग्रेफाइट की छड़ है तो ग्रेफाइट की छड़ लिख देंगे। चार नंबर में क्या है, ये हमारा लवण विलयन है, क्या है, लवण विलयन, तो पांच नंबर का नाम क्या हो जाएगा, लवण विलयन हो जाएगा। क्लियर। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखिए, आगे यहाँ पर कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, मतलब छोटा छोटा क्वेश्चन है जो कि दो नंबर में पूछा जाएगा कि एक ऐसे धातु का नाम लिखें जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है, तो इसका हो जाएगा पारा एचजी, मरकरी भी आप लोग बोल सकते हैं। अगर धातु बोलेगा तो पारा एचजी मरकरी, और अगर अधातु बोलेगा तो ब्रोमीन यानी कि बीआर। देखिए दोनों क्वेश्चन एक ही जगह पे कि एक ऐसे अधातु का नाम लिखें जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो यहाँ पर ब्रोमीन हो जाएगा। एक ऐसे धातु का नाम लिखें जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सोडियम भी हो जाएगा, पोटेशियम भी हो जाएगा, याद रखिएगा। एक अधातु का नाम लिखे जो अत्यंत कठोर होता है, तो सर यहाँ पर क्या हो जाएगा, हीरा हो जाएगा। एक ऐसी अधातु का नाम बताएं जो विद्युत के सुचालक होते हैं। देखिए है तो अधातु लेकिन विद्युत का क्या है, सुचालक है, तो ग्रेफाइट यानी जो कार्बन का जो अपरूप है ग्रेफाइट ये हो जाएगा। एक ऐसे धातु का नाम लिखें जो विद्युत का अच्छा चालक होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा चांदी यानी कि एजी। आगे देखिए, आगे आपका क्या है, एक ऐसे धातु का नाम लिखिए जो उष्मा का कुचालक होता है। देखिए है तो धातु, और मैंने अभी आपको क्या बताया कि धातु जो होता है वो उष्मा का सुचालक होता है, लेकिन जो लेड है पीबी है ये हमारा उष्मा का कुचालक होता है। कौन से धातु आसानी से संक्षारित नहीं होती है, तो सोना और चांदी आसानी से संक्षारित नहीं होते हैं, इसलिए इसका उपयोग क्या होता है, आभूषण बनाने के लिए होता है। एक ऐसे धातु का नाम लिखिए जिसका संक्षारण नहीं होता, तो सोना का संक्षारण नहीं होता है। दो धातुओं के नाम बताएं जो प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं, तो सोना और प्लेटिनम हो जाएगा। धातु जो विद्युत धारा का अत्यंत उच्च प्रतिरोधक है, कौन हो जाएगा, पारा यानी कि एचजी हो जाएगा। दो धातुओं के नाम बताएं जिनका गलनांक अति निम्न होता है, यानी कि शरीर के ताप पर पिघल जाता है। एक्चुअल में बोला जाए जिसको हथेली में रखेंगे तो ये पिघल जाएगा, तो ये हो जाएगा गैलियम तथा सीजियम। ठीक है, आगे चलिए, आगे देखिए यहाँ पर आगे ये सब जो चीज दिया गया, जैसे कि NaCl का निर्माण, Na2O का निर्माण, MgO का निर्माण, MgCl2 का निर्माण, ये सब जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या करूंगा, इसका जो फुल कंसेप्ट जो होगा किस प्रकार से आप लोग करेंगे, इसका जो लिंक होगा मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप लोग जाइए वहां पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप लोग इस वीडियो को देख लीजिएगा कैसे आपको नाम वगैरह लिखना है। चलिए सर आगे देखिए, आगे आपका क्या है। यहाँ पर फिर से आपको यहाँ पर एक चित्र वाला क्वेश्चन दिया गया, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला जा रहा है कि एक धातु तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करती है। देखिए सर धातु है और यहाँ पर अम्ल है, और अभी मैंने आपको बताया जब धातु और अम्ल के बीच जब अभिक्रिया होगा तो क्या बनेगा सर, लवण बनेगा और उसके साथ साथ हाइड्रोजन गैस यानी कि H2 gas बनेगा। उत्पादित गैस को चित्रानुसार दी गई विधि से इकट्ठा किया जाता है। निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। एक नंबर गैस का नाम लिखिए, तो गैस का नाम क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन हो जाएगा, H2 हो जाएगा। ठीक है, गैस को इकट्ठा करने वाली विधि का नाम लिखिए। यहाँ पर जो विधि आप लोग देख पा रहे हैं इस विधि को बोलेंगे जल की नीचे की ओर विस्थापन विधि, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। फिर आगे देखिए, गैस जल में घुलनशील है या अघुलनशील, तो ये जो हाइड्रोजन गैस यहाँ पर जो होगा ये जल में क्या है, अघुलनशील है। क्या होगा, जल में अघुलनशील। क्वेश्चन क्या, क्या गैस वायु से हल्की है या भारी है, तो ये जो गैस है ये वायु से क्या है, हल्की है। गैस का रासायनिक सूत्र लिखिए तो बस सर एच टू, एच टू हो जाएगा इसका रासायनिक सूत्र जो कि हमने यहाँ पर लिख दिया है, देख लीजिए, ठीक है सर। आगे देखिए, आगे आपका क्या है, यहाँ पर जैसे कि मिश्र धातु हो गया, ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है कि पीतल किसका किसका मिश्र धातु है, कांसा किसका किसका मिश्र धातु है, सोल्डर किसका किसका मिश्र धातु है। एक्चुअली मिश्र धातु का ये डेफिनेशन हो गया, आप लोग इसको लिख सकते हैं कि जब दो या दो से अधिक धातुओं को एक निश्चित अनुपात में मिलाया जाता है तो जो भी मिश्रण प्राप्त होगा इसी को मिश्र धातु बोलते हैं। तो ये पीतल में क्या होता है, कॉपर होता है, जिंक होता है, ठीक है, कॉपर और जिंक का जो मिश्र धातु होता है पीतल होता है। कॉपर और टीन का क्या होता है, कांसा होता है, और टीन और सीसा का होता है सोल्डर। ये सब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। देखिए पीतल का यहाँ पर मैं आपको एक ट्रिक बता सकता हूँ। देखिए पीतल, पीतल से आप लोग याद रखिएगा पिताजी, पीतल से क्या रखना आपको, पिताजी, पीतल से आप लोग क्या याद रखिए, पिताजी, ठीक है सर। यहाँ से आप लोग पिताजी याद रखिएगा, आपका काम बन जाएगा। देखिए जी से आपका क्या हो जाएगा, जी से आपका जिंक हो जाएगा और ता से आपका तांबा हो जाएगा, तांबा यानी आपका हो गया कॉपर, ठीक है, और पी से आपका पीतल हो गया, ठीक है, पी से पीतल, ता से तांबा, जी से जिंक। तो ये सब आप याद रख सकते हैं, तो इसको आप लोग नोट करिएगा। आगे चलिए, आगे देखिए, यहाँ पर कुछ अयस्क दिया गया है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या है, जस्ता के प्रमुख अयस्क। देखिए जस्ता का क्या क्या हो गया, जेड एन एस जिसको बोलेंगे जिंक ब्लेंड, ठीक है, Z N C O three जिसको बोलेंगे कैलेमाइन, जेड एन ओ जिसको बोलेंगे जिंकाइट, पारा का है सिनेबार जिसको बोलेंगे एच जी एस, एल्यूमिनियम के कुछ अयस्क है जैसे कि bauxite A L two O three two H two O, corundum A L two O three, cryolite N A three A L F six. ये सब नोट करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पर अगर एक्चुअल में कहा जाए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक हो जाएगा आपका सिनेबार, एक हो जाएगा आपका बॉक्साइट और एक हो जाएगा आपका जिंक ब्लेंड। ये तीन के तीन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये है सर पारा का एच जी एस, ठीक है। आगे चलिए, आगे देखिए, आगे यहाँ पर है हमारा उभयधर्मी ऑक्साइड। तो उभयधर्मी ऑक्साइड जिसको हम लोग द्विधर्मी ऑक्साइड या फिर एम्फोटेरिक ऑक्साइड भी बोलते हैं। किसको बोलते हैं, मतलब वो ऐसे धातुओं के ऑक्साइड जिनमें अम्ल एवं क्षारक दोनों के गुण पाए जाते हैं उसे उभयधर्मी ऑक्साइड कहते हैं, ठीक है, जिसमें दोनों का गुण पाया जाएगा, अम्ल का भी और क्षारक का भी। जैसे यहाँ पर लिख सकते हैं Z N O L two O three. आप लोग यहाँ से लेकर अगर आप लोग यहाँ तक लिख देते हैं तब भी आपका काम बन जाएगा, और चाहे तो आप लोग यहाँ पर एक दो एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं। यहाँ पर मैंने तीन, तीन एग्जाम्पल लिखकर रख दिया है, खैर कोई दिक्कत नहीं, नोट कर लीजिएगा। आगे चलिए, आगे देख लेते हैं। यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि भर्जन एवं निस्तापन में अंतर बताइए। देखिए एक साइड में मैंने भर्जन लिखा है, एक साइड में हमने निस्तापन लिखा है। भर्जन में क्या होता है, भर्जन का जो अभिक्रिया होता है वायु की उपस्थिति में होता है, ठीक है, वायु की उपस्थिति में। निस्तापन में जो अभिक्रिया होता है वायु की अनुपस्थिति में होता है, मतलब इसमें वायु नहीं रहेगा और इसमें हमारा भर्जन में वायु रहेगा। इसमें क्या है कि भर्जन में अयस्क को वायु की उपस्थिति में जलाया जाता है और निस्तापन में अयस्क को वायु की अनुपस्थिति में जलाया जाता है। भर्जन में सल्फाइड अयस्क को गर्म किया जाता है या फिर सल्फाइड अयस्क का अभिक्रिया किया जाता है या फिर जलाया जाता है सल्फाइड अयस्क को, और इसमें निस्तापन में कार्बोनेट अयस्क को। बस सर इतना ही अंतर है, भर्जन में सल्फाइड अयस्क, कार्बोनेट में भर्जन में सल्फाइड अयस्क और निस्तापन में कार्बोनेट अयस्क, ठीक है। अब आगे देखिए क्या है, जैसे भर्जन जो है इस विधि से अयस्क ऑक्सीकृत होते हैं। ये जो भर्जन है इस विधि से क्या होता है, अयस्क क्या हो जाता है, ऑक्सीकृत हो जाता है। निस्तापन में क्या होता है, निर्जलीकरण होता है। क्या होता है, निर्जलीकरण, निर्जलीकरण होता है। जैसे यहाँ देखिए जो भर्जन है, मैंने क्या बताया, सल्फाइड अयस्क, तो ये हमारा सल्फाइड अयस्क हो गया। वायु की उपस्थिति इसलिए हमने O2 लिखा और इस प्रकार से अभिक्रिया पूर्ण हो रहा है। यहाँ पर गर्म, यहाँ पर इसे दे सकते हैं, गर्म हो रहा है। यहाँ पर देखिए वायु की अनुपस्थिति है, यानी यहाँ पर हमने O2 नहीं लगाया है, नहीं लगाया है, ठीक है, केवल केवल C S C O three रहेगा। यहाँ पर इस प्रकार से देना है और इस प्रकार से हम लोग ये अभिक्रिया हो जाएगा, ठीक है सर। यहाँ पर इस प्रकार से दे दीजिए, दीजिएगा। इसका माने होता है कि गर्म करने पर, इसका माने होता है गर्म करने पर, तो ये दे दीजिएगा। चलिए आगे देखिए, आगे आपका क्या है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिए क्या क्या है। लिथियम सोडियम पोटेशियम को केरोसिन के अंदर क्यों डुबोकर रखी जाती है? तो देखिए लिथियम सोडियम पोटेशियम को केरोसिन के अंदर डुबोकर रखी जाती है क्योंकि लिथियम सोडियम पोटेशियम बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है। जैसे इसे वायु के संपर्क में रखा जाता है ये तुरंत आग पकड़ लेती है, इसी कारण से इन तीनों धातु को केरोसिन तेल के अंदर डुबोकर रखी जाती है। बात क्लियर। यहाँ पर ये सब जो धातु है ना बहुत ही अभिक्रियाशील धातु है, जैसे वायु के संपर्क में आता था आग पकड़ लेता है, ठीक है, अभिक्रिया यहाँ पर तुरंत कर लेता है। इसलिए आग से बचाने के लिए, ताकि उतना जल्दी अभिक्रिया ना कर सके, इसलिए इसको केरोसिन तेल के अंदर डुबोकर रखा जाता है। गर्म जल का टैंक बनाने में कॉपर का उपयोग होता है, स्टील का नहीं, इसका कारण बताइए। देखिए जो सर हमारे स्टील जो होता है ना, ये हमारे क्या करता है, भाप के साथ अभिक्रिया कर लेता है। एक्चुअल में मतलब ये जो हमारे स्टील जो होगा वो भाप के साथ अभिक्रिया करता है, ठीक है। लेकिन जो कॉपर है ये ना तो गर्म जल के साथ अभिक्रिया करता है, ना ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करता है और ना ही भाप के साथ अभिक्रिया करता है। इसलिए जो गर्म जल का जो टैंक होता है उसको बनाने में कॉपर का उपयोग किया जाता है, जो कि लिखा गया है कि गर्म जल का टैंक बनाने में कॉपर का उपयोग होता है, स्टील का नहीं, क्योंकि स्टील भाप के साथ अभिक्रिया करके जंग का निर्माण करता है, अतः इसका उपयोग गर्म जल का टैंक बनाने में नहीं होता, जबकि कॉपर ना ही ठंडा जल के साथ, ना ही गर्म जल के साथ और ना ही भाप के साथ अभिक्रिया करती है, अतः इसका उपयोग गर्म जल का टैंक बनाने में होता है, ठीक है। और एक क्वेश्चन है, ये लास्ट है, प्लेटिनम सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण या गहना बनाने के लिए क्यों किया जाता है? मैंने अभी आपको बताया कि ये सब जो अभिक्रिया है, मतलब ये सब जो तत्व है, ठीक है, ये सब जो तत्व आसानी से मतलब अभिक्रिया नहीं करता है, संक्षारित भी नहीं होता है, किसी से अभिक्रिया भी नहीं करता है, और यहाँ पर इसका जो चमक होता है सालों साल बरकरार रहता है, इसलिए इसका उपयोग क्या होता है, आभूषण बनाने के लिए होता है। वही लिख दिया है मैंने, प्लेटिनम सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण यानी कि गहना बनाने के लिए किया जाता है, क्योंकि प्लेटिनम सोना एवं चांदी बहुत ही कम अभिक्रियाशील धातु है, जिसके कारण यह किसी के साथ अभिक्रिया नहीं करती है, इसलिए इनकी चमक लंबे समय तक बनी रहती है, अतः इन धातुओं का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। नोट करिए, बहुत ही सिंपल और अच्छा क्वेश्चन है। तो चलिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और इसी प्रकार से आप लोगों को हर एक चैप्टर का प्रोवाइड किया जाएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।